Welcome back everyone, welcome to civil services study. देखिए UPSC Civil Services Prelims के लिए टेस्ट नंबर 353 लगाते हैं। इस टेस्ट में हम फोकस करेंगे ज्योग्राफी सेशन, ज्योग्राफी के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अपना भी सोचिएगा कि आंसर क्या हो सकता है। तो क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। नासिक जो है ना, गोदावरी नदी के तट पर अवस्थित एक पवित्र स्थल है, पवित्र शहर है। गोदावरी प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी है। पेनगंगा, इंद्रावती और प्राणहिता इसकी सहायक नदियां हैं। इसकी किसकी? गोदावरी की, किंतु मंजीरा नहीं। देखिए पहला वाला करेक्ट है, दूसरा भी करेक्ट है, तीसरा वाला इनकरेक्ट है, क्योंकि मंजीरा भी इसकी सहायक नदी है। तो इसका आंसर हो जाएगा केवल एक और दो। तो कथन तीन असत्य है। नासिक गोदावरी नदी के तट पर अवस्थित एक पवित्र शहर है। गोदावरी प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी तंत्रों में से एक है और नदी तंत्र है सबसे बड़ा ये। यह नदी महाराष्ट्र के नासिक जिले से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। पेनगंगा, इंद्रावती, प्राणहिता, मंजीरा इसकी ट्रिब्यूटरी हैं प्रमुख। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन स्टेटमेंट है, एक बार फिर से बताना है कि कौन सा गलत है इस बार। देखिए श्रीरंगपत्तनम कावेरी नदी के तट पर, कावेरी नदी के किनारे स्थित है श्रीरंगपत्तनम। कावेरी कर्नाटक के कोंगाडू जिले में ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से निकलती है और यह नदी केवल कर्नाटक और तमिलनाडु से होकर बहती है। देखिए गलत ढूंढना है, पहला वाला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा वाला इनकरेक्ट है, क्योंकि यह नदी केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु से होकर बहती है। इस केवल की वजह से गलत हो गया स्टेटमेंट, तो हमको गलत ढूंढना है तो तीसरा वाला गलत है। तो देखिए श्रीरंगपत्तनम कावेरी नदी के किनारे स्थित है और कावेरी कर्नाटक के कोगाडू जिले में ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से निकलती है। यह जो नदी है केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु से होकर बहती है। कावेरी, भवानी, अमरावती इसकी महत्वपूर्ण सहायक नदियाँ हैं। इसकी किसकी? कावेरी की। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, बताना इस बार कौन सा सही है। देखिए पहला स्टेटमेंट है, उज्जैन शिप्रा नदी के पश्चिमी तट पर अवस्थित है। दूसरा स्टेटमेंट है, शिप्रा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के उज्जैनी से हुआ है, जो आगे चलकर मालवा पठार के उत्तर से बहती हुई नर्मदा नदी में मिल जाती है। देखिए पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, क्योंकि शिप्रा उज्जैन जो है वो शिप्रा नदी के पूर्वी तट पर अवस्थित है। किस पर? पूर्वी तट पर, पश्चिमी पर नहीं, एलिमिनेट कर दीजिए। दूसरा भी गलत है, क्योंकि शिप्रा नदी आगे चलकर मालवा पठार के मालवा पठार के उत्तर में बहती हुई चंबल नदी में मिल जाती है, नर्मदा में नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
तो दोनों सही नहीं है। उज्जैन शिप्रा नदी के पश्चिमी तट पर अवस्थित है, पूर्वी तट पर नहीं। शिप्रा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के उज्जैनी से हुआ है, जो आगे चलकर मालवा पठार के उत्तर से बहती हुई चंबल नदी में मिल जाती है, न कि नर्मदा में। क्वेश्चन नंबर फोर है, यह नदी नेपाल हिमालय में धौलागिरी और माउंट एवरेस्ट के बीच से निकलती है और मध्य नेपाल को अपवाहित करती है। त्रिशूल गंगा इसकी एक धारा है। उपरोक्त विशेषताएं किस नदी को संदर्भित करती हैं बताइए? घाघरा, गंडक, कोसी या रामगंगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गंडक को। तो देखिए उपरोक्त विशेषताएं गंडक नदी की ओर संकेत करती हैं। यह त्रिशूल गंगा और काली गंडक नामक दो धाराओं से मिलकर बनती है। यह नेपाल में धौलागिरी और माउंट एवरेस्ट के बीच निकलती है और मध्य नेपाल को अपवाहित करती है। यह चंपारण में गंगा के मैदान में प्रवेश करती और सोनपुर में गंगा नदी में मिल जाती है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, इनमें कौन सी नदी, इनमें से कौन सी नदी पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है? पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है। देखिए जैसे इंडिया का मैप है, तो ये पूर्व वाहिनी नदियाँ हो गई जो इधर बंगाल की खाड़ी में गिर रही हैं, पश्चिम वाली अरेबियन सी में गिरेंगी। तो स्वर्ण रेखा पूर्व वाहिनी नदी है, वैगई भी पूर्व वाहिनी नदी है, ब्राह्मणी भी पूर्व वाहिनी नदी है, लेकिन जो कालिंदी है वो पश्चिम की ओर अब प्रवाहित होती है। तो उपर्युक्त नदियों में कालिंदी नदी पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। पश्चिम की ओर बहने वाली अन्य प्रमुख नदियां देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, अलग अलग करने के लिए पूछ लिया जाता है। साबरमती पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है, माही पश्चिम की ओर, डांडर पश्चिम की ओर, कालिंदी पश्चिम की ओर, भरतपुझा पश्चिम की ओर, पेरियार भी केरल की पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है, अरब सागर में गिरती हैं ये। अब पूर्व की ओर प्रवाहित होने वाली कुछ छोटी नदियां जो इंपॉर्टेंट है, जैसे स्वर्णरेखा पूर्ववाहिनी, वैतरणी पूर्ववाहिनी, ब्राह्मणी, पेन्नार, पलार, ये पूर्ववाहिनी नदियां हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित पूर्ववाहिनी नदियों को इनके जल ग्रहण क्षेत्र के घटते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए। घटता हुआ क्रम देखा जाए तो अवरोही क्रम, मतलब जिसका सबसे ज़्यादा होगा वो सबसे पहले आएगा। तो इनमें सबसे ज़्यादा ड्रेनेज या जल ग्रहण किसका है? इनमें है सबसे ज़्यादा किसका? पेन्नार का। पेन्नार के बाद किसका है? ब्राह्मणी का। ब्राह्मणी से कम स्वर्ण रेखा का, उसके बाद है वैतरणी का सबसे कम, तो बी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए यह है नदियाँ, यह है जल ग्रहण क्षेत्र वर्ग किलोमीटर में। सबसे ज़्यादा पेनार का है पचपन हज़ार दो सौ तेरह, उसके बाद ब्राह्मणी का उनतालीस हज़ार तैंतीस, स्वर्ण रेखा है तीसरे नंबर पर उन्नीस हज़ार दो सौ छियानवे, पलार है चौथे पर सत्रह हज़ार आठ सौ सत्तर और वैतरणी सबसे कम बारह हज़ार सात सौ नवासी। अब सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित पश्चिमी वाहिनी नदियों को इनके जल ग्रहण क्षेत्र के संदर्भ में आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। वो पूर्ववाहिनी नदियां थीं, ये पश्चिम की ओर बहने वाली, वो गिरेंगी किसमें? बंगाल की खाड़ी में, ये अरब सागर में गिरेंगी। आरोही क्रम मतलब जिसका सबसे कम होगा इस बार पहले वो आएगा। तो सबसे कम किसका है इसमें? भारत, साबरमती, भरत पूजा, शरावती या माही। देखिए सबसे कम है इसमें शरावती का, तो शरावती पहले नंबर पर आ जाएगी, तो इससे तो एलिमिनेट हो जाएगा पूरा का पूरा। उसके बाद भरत पूजा का, फिर साबरमती का, फिर माही का सबसे ज़्यादा है। जल ग्रहण क्षेत्र, तो देखिए नदियां हैं जल ग्रहण क्षेत्र वर्ग किलोमीटर में, शरावती का दो हज़ार उनतीस सबसे कम, डांडर का दो हज़ार सात सौ सत्तर, कालिंदी पाँच हज़ार एक सौ उनासी, पेरियार का पाँच हज़ार दो सौ तैंतालीस, भरत पूजा का पाँच हज़ार तीन सौ सत्तानवे और साबरमती का बहुत है इक्कीस हज़ार छः सौ चौहत्तर और माही का सबसे ज़्यादा है चौंतीस हज़ार आठ सौ बयालीस। तो आपको याद रखना है माही बड़ी है साबरमती से, साबरमती बड़ी भरत पूजा से, भरत पूजा बड़ी पेरियार से। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राजस्थान की प्रमुख नदियों में से एक लूनी नदी के संदर्भ में आपको विचार करना है। लूनी के संदर्भ में तीन स्टेटमेंट है, इनमें से कौन सा सही होगा? लूनी अरावली पर्वत के पश्चिम में बहती है। यह राजस्थान का सबसे बड़ा नदी तंत्र है। यह सरस्वती और सागरमती नामक दो शाखाओं के मिलने से बनी है। ये फेवरेट है स्टेट पीसीएस की और यूपीएससी की भी, बहुत पूछते हैं इसको स्टेट पीसीएस में। बिल्कुल पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, लूनी अरावली पर्वत के पश्चिम में बहती है। एग्जामिनर चाहें तो दिमाग चलाकर इसको पूरब की ओर करके आपका गलत करा सकते हैं। राजस्थान का सबसे बड़ा नदी तंत्र है ये, और ये सरस्वती और सागरमती नामक दो शाखाओं से मिलने से बनी है, मिलने के मिल इन दोनों शाखाओं के मिलने से बनी है। तो सारे के सारे करेक्ट हैं, इसका डी हो जाएगा आंसर। तो देखिए उपरोक्त सभी कथन सही हैं। लूनी अरावली के पश्चिम में बहती है, साथ ही यह राजस्थान की सबसे बड़ी नदी तंत्र है, इसलिए पहला दूसरा करेक्ट हो गया। अरावली नदी पुष्कर के समीप दो धाराओं के रूप में निकलती है। ये धाराएं गोविंदगढ़ के पास आपस में मिल जाती हैं और अरावली से बाहर निकलकर लूनी के रूप में जानी जाती हैं, इसलिए करेक्ट हो गया तीसरा। लूनी नदी तेलवाड़ा तक पश्चिम दिशा में बहती है और इसके बाद यह दक्षिण पश्चिम की ओर मुड़कर कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रायद्वीपीय भारत की नदियों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? देखिए प्रायद्वीपीय भारत की नदियां प्रायः मध्य उच्च भूमि से निकलती हैं और ये नदियां मौसमी हैं। ये प्रायः अरीय अपवाह का अनुसरण करती हैं। ये नदियां अपनी युवावस्था में विद्यमान है। अच्छा, एक लाइन एक चीज़ इसमें मैंने पचास बार बताई होगी, प्रायद्वीपीय भारत की अधिकांश नदियां मौसमी हैं, अधिकांश नदियां मौसमी हैं। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट तो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, तो तीन तो इसका होगा नहीं। फिर प्रायद्वीपीय नदियाँ प्रायः मध्य उच्च भूमि से निकलती हैं, ये भी सही है, और ये प्रायः अरीय अपवाह का अनुसरण करती हैं, ये भी करेक्ट है। लेकिन ये नदियाँ युवा अवस्था में नहीं है, ये प्रौढ़ अवस्था में आ चुकी हैं। हिमालयी नदियाँ युवा अवस्था में हैं, तो एक दो तीन करेक्ट होगा, चौथे को एलिमिनेट कर दीजिए।
तो देखिए, प्रायद्वीपीय नदियाँ मुख्य रूप से भारत के प्रायद्वीपीय पठार और मध्य उच्च भूमि से निकलती हैं, पहला करेक्ट है। भारत की प्रायद्वीपीय नदियाँ मौसमी प्रकृति की हैं, अधिकांश नदियाँ मौसमी प्रकृति की हैं जो प्रायः मानसूनी वर्षा से प्राप्त जल को अपवाहित करती हैं। मौसम का मतलब हर समय बहती नहीं है, जब बारिश पड़ेगी तब क्या आएगा, इनमें जल आएगा। इसके विपरीत जो हिमालय नदियाँ हैं, हिमालय नदियाँ वर्ष भर अपवाहित होती हैं क्योंकि ग्लेशियर से निकलती हैं अधिकांश सारी की सारी। देखिए, प्रायद्वीपीय नदियाँ प्रायः अनुवर्ती, अध्यारोपित, आयताकार, अरीय और जालीनुमा अपवाह का अनुसरण करती हैं। दूसरी तरफ हिमालय नदियाँ जो हैं वो पूर्ववर्ती और वृक्षानुमा अपवाह का अनुसरण करती हैं। हिमालय नदियों के विपरीत प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ प्रोणावस्था के साथ क्रमिक परिच्छेदिका वाली होती हैं जो लगभग अपने अपने आधार तल को प्राप्त कर चुकी हैं। तो हिमालय नदियों के विपरीत प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ प्रौढ़ावस्था में, इस लाइन का मतलब क्या हो गया, हिमालय नदियाँ हैं युवावस्था में यानी। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ नदियाँ असम से होकर नहीं बहती? कौन सी नदियाँ हैं जो असम से होकर नहीं बहती हैं? देखिए, सियांग को दिबांग भी कहा जाता है, ये तो असम से होकर बहती है। तेलू का दूसरा नाम लोहित है, ये भी असम से होकर बहती है। कामेंग भी असम से होकर बहती है। और ये तीनों की तीनों, इनमें एक सिमिलरिटी क्या है, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं। तीस्ता नदी सिक्किम से निकलती है, नीचे पश्चिम बंगाल में आएगी, फिर बांग्लादेश में आ जाती है, तो असम से इसका मतलब नहीं है। हगरी भी जो है असम से होकर नहीं बहती, कर्नाटक की तरफ बहती है ये, आंध्र प्रदेश कर्नाटक। तो एक और चार हो जाएगा इसका उत्तर, जो नहीं बहती है, हगरी नहीं बहती और तिस्ता नहीं बहती, एक और चार है ऑप्शन में, बी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए, असम भारत के पूर्वोत्तर में स्थित भारत का एक प्रमुख राज्य है। असम बांग्लादेश और भूटान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। असम से होकर निम्नलिखित नदियां बहती हैं, कौन कौन सी? ब्रह्मपुत्र, सुबनसिरी, लोहित या तेल्लू, बराक, कामेंग, धलवेश्वरी, कोपिली, दिहांग या सियांग। जो हगरी है, हगरी वो तुंगभद्रा की सहायक नदी है जो कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र से होकर बहती है। जबकि तीस्ता नदी जो है वो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, सिक्किम में जेमू हिमनद से निकलती है। यूपीएससी की फेवरेट है, दो साल पहले पूछा था इसको। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है कौन सी? तीस्ता। तो ऊपर से सिक्किम से निकली, नीचे पश्चिम बंगाल होते हुए बांग्लादेश में आ गई। असम या अरुणाचल प्रदेश से इसका कोई मतलब नहीं है। जो जलपाईगुड़ी है तीस्ता नदी के तट पर स्थित है, वो याद रखिएगा ये भी। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कारक या घटना प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र के उद विकास के लिए उत्तरदायी है? तीन स्टेटमेंट है। आरंभिक टर्सरी काल के दौरान प्रायद्वीप के पश्चिमी पार्श्व का अवतलन, हिमालय के प्रोत्थान हिमालय के प्रोत्थान के कारण प्रायद्वीपीय खंड के उत्तरी भाग का अवतलन, प्रायद्वीपीय खंड का उत्तरी पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर झुका होना। क्या तीसरा स्टेटमेंट करेक्ट है क्या? देखिए पहला दूसरा तो करेक्ट है। क्या प्रायद्वीपीय खंड दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर झुका है या उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर झुका है? करेक्ट है, ये भी सारे के सारे करेक्ट हैं, डी है इसका उत्तर। तो देखिए अति प्राचीन समय की कई घटनाओं ने प्रायद्वीपीय अपवाह को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके संदर्भ में प्रमुख घटनाएं निम्नलिखित हैं। आरंभिक टर्शरी काल के दौरान प्रायद्वीप के पश्चिमी पार्श्व का अवतलन, इसके परिणामस्वरूप उत्पन्न उत्पन्न धसाव से समुद्र तल नीचे चला गया, जिससे मूल जल संभर मूल जल संभर के दोनों ओर नदी की सममित योजना में गड़बड़ी हो गई। हिमालय में प्रोत्थान के कारण प्रायद्वीपीय खंड के उत्तरी भाग के अवतलन ने प्रायद्वीपीय अपवाह के महत्वपूर्ण विशेषता भ्रंश द्रोणी के निर्माण को सुनिश्चित किया। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की दो महत्वपूर्ण नदी इन्हीं भ्रंश घाटियों से होकर बहती हैं। कौन सी है वो? नर्मदा और तापी। देखिए आरंभिक टर्शरी काल में प्रायद्वीपीय खंड उत्तर पश्चिम दिशा से, ध्यान से सुनिएगा, आरंभिक टर्शरी काल में प्रायद्वीपीय खंड उत्तर पश्चिम दिशा से दक्षिण पूर्व की ओर झुक गया। इसके परिणाम स्वरूप कुछ प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की नदियां बंगाल की खाड़ी की ओर प्रवाहित होने लगी, वरना कहाँ जाती? अरेबियन सी में, अगर ऐसा नहीं होता तो। बारहवां प्रश्न है, ये अंतिम प्रश्न है इस टेस्ट का। निम्नलिखित नदियों और उनके उद्गम स्थलों के संदर्भ में कौन एक सुमेलित नहीं है? उत्तरी कोयल नदी के सामने लिखा है रांची पठार। मयूराक्षी नदी के सामने लिखा है झारखंड के देवघर के निकट चित्रकूट पर्वत से निकलती है। स्वर्णरेखा नदी रांची के निकट नगड़ी नामक स्थान से निकलती है। और दामोदर नदी के सामने लिखा है उड़ीसा के पलामू जिले के टोरी नामक स्थान से निकलती है। थोड़ी बहुत आपने जीएस पढ़ी होगी, हल्का सा दिमाग लगाते होगे, राज्यों के बारे में जानते होगे अपने, तो पता चल जाएगा कि जो पलामू है ना, पलामू डिस्ट्रिक्ट, वो उड़ीसा में नहीं है, वो झारखंड का है। अब जो भी विद्यार्थी झारखंड का होगा उस वो तो करेक्ट कर ले जाएगा इसको, ये वाला गलत है डी। तो देखिए दामोदर नदी का उद्गम झारखंड के पलामू जिले के टोरी नामक स्थान से हुआ, ना कि उड़ीसा से। अब यह जो नदी है यह कौन सी? दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार के पूर्वी किनारे से बहती हुई भ्रंश घाटी से होती हुई हुगली नदी में गिरती है, यानी ये हुगली की ट्रिब्यूटरी हो गई, सहायक नदी हो गई। बराकर इसकी प्रमुख सहायक नदी है। देखिए बराकर नदी अलग है और बराक अलग है, वो वाली नॉर्थ ईस्ट वाली।
पहले ये बंगाल का शोक कही जाती थी। पहले कौन? दामोदर पहले बंगाल का शोक कही जाती थी, किंतु एक परियोजना बनने के कारण, बहुउद्देशीय परियोजना बनने के कारण, जिसका निर्माण हुआ था 1948 में, फिर क्या हुआ? दामोदर को इसने वश में कर लिया अपने। किसने? इस बहुउद्देशीय परियोजना ने। बोकारो है, दुर्गापुर है, आसनसोल है, वर्धमान है, हावड़ा है, इन सबका नाम आपने सुना होगा। दामोदर नदी के तट पर ही अवस्थित हैं। तो कितनी इंपॉर्टेंट है दामोदर नदी। तो ये बारह प्रश्न इस टेस्ट में ऐड किए गए थे भारत के भूगोल के, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये था प्रायद्वीपीय नदियों का अपवाह तंत्र। अच्छे से इसका रिवीजन कम से कम एक से दो बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।